आपने अपने आठ मित्रों को घर पर निमंत्रित किया है। आप उनके लिए नींबू पानी बनाना चाहते हैं। आपको नौ गिलास नींबू पानी बनाना है। एक गिलास आपके लिए और आठ गिलास आपके दोस्तों के लिए। आपको प्रत्येक सामग्री की मात्रा एक गिलास नींबू पानी बनाने के लिए आवश्यक मात्रा से नौ गुना अधिक लेनी होगी। उदाहरण के लिए, एक गिलास नींबू पानी के लिए आपको एक गिलास पानी, नींबू के रस की आठ से दस बूंदे, दो चम्मच चीनी और एक चुटकी नमक चाहिए। नौ गिलास नींबू पानी बनाने के लिए आपको इनमें से प्रत्येक को नौ बार लेना होगा। अर्थात नौ गिलास पानी, लगभग 80 बूंदे नींबू का रस 18 चम्मच चीनी और नमक की नौ चुटकियाँ। क्या होगा यदि हम 50 गिलास नींबू पानी बनाना चाहते हैं? प्रत्येक सामग्री हमें 50 बार लेनी होगी। कभी-कभी मात्राओं को नापना कठिन होता है। उदाहरण के लिए, नींबू के रस की लगभग 450 बूंदों को नापना या 100 चम्मच चीनी को नापना या 50 चुटकियाँ नमक को नापना काफ़ी आसान है। विवाह या जन्म दिवस की पार्टियों जैसे बड़े कार्यों के लिए जहाँ सैकड़ों या हज़ारों लोग आते हैं, इस तरह की सामग्री को नापना असंभव है। लेकिन हम चीज़ों को सरल तरीके से नाप सकते हैं। मान लीजिए हमें हज़ार गिलास पानी नापना है। हम एक बड़ी बोतल ले सकते हैं और ये देख सकते हैं कि कितने गिलासों में ये बोतल भर सकती है। मान लीजिए बोतल 10 गिलास पानी से ही पूरी तरह से भर गई है। अतः हज़ार गिलास पानी को नापना सौ बोतल के पानी को नापने जैसा ही है। इसी तरह हम अनुमान से ये पता लगा सकते हैं कि एक नींबू में रस की कितनी बूंदें हैं, उसके अनुसार नींबू की संख्या लें। इस प्रकार हम अपने प्रयास और समय को कम कर सकते हैं। हमने पानी नापने के लिए बोतल या गिलास इस्तेमाल किया। हर बार जब हम नींबू पानी बनाएँ तो हमारे पास वही गिलास नहीं हो सकता। यदि आप अपने किसी दोस्त को यही फिर से रेसिपी बताएँ तो हो सकता है उसका परिणाम वैसा ही न हो, क्योंकि इस समय हमारे द्वारा इस्तेमाल किया हुआ गिलास अलग होगा और बोतल भी अलग होगी। नींबू भी विभिन्न आकार के हो सकते हैं। आपकी कक्षा कक्ष से विद्यालय अहाता कितना दूर है? आप पैरों से नाप सकते हैं।
अरुण, जो असाधारण रूप से लंबा है, केवल 90 कदमों में अहाते तक पहुँचता है, जबकि आप 125 कदम चलते हैं। ऐसा क्यों? हमें नापने के लिए मानक इकाइयों की आवश्यकता है। इससे बचने के लिए विभिन्न प्रकार की चीज़ों को नापने की इकाइयाँ हैं। यह इकाइयाँ दुनिया में हर जगह समान हैं। छोटी दूरियों को नापने के लिए हमारे पास सेंटीमीटर से चिन्हित एक पट्टी है। अपने कमरे की लंबाई और चौड़ाई नापने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला टेप भी आपने देखा होगा। ये एक मीटर या पाँच मीटर लंबा टेप है। आपने दुकान या सब्ज़ी वाले के यहाँ में विभिन्न वज़न देखे होंगे। हमें पता है दूध या पेट्रोल को लीटर में नापा जाता है। यह मानक नाप है। एक ही चीज़ को नापने के लिए हमारे पास इकाइयाँ हैं। जब जब हम बड़ी मात्रा में नापते हैं, तब हम बड़ी इकाइयों का उपयोग करते हैं और जब हमें छोटी मात्रा में नापने की आवश्यकता होती है तो हम छोटी इकाइयों का उपयोग करते हैं। हमें रोज़मर्रा की ज़िंदगी में दूरी, समय, वज़न, द्रव, पैसे आदि सभी चीज़ों को नापने की ज़रूरत पड़ती है। नीचे दी हुई सूची इन मात्राओं को नापने की इकाइयों को दर्शाती है। साथ एक ही मात्रा के लिए विभिन्न इकाइयों के बीच के सहसंबंध को भी दर्शाती है। मात्रा, मापन, दूरी, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर, समय, वर्ष, महीना, दिन, घंटे, मिनट, सेकंड, वज़न, किलोग्राम, ग्राम, मिलीग्राम, द्रव, लीटर, मिलीलीटर, धन, रुपए, पैसे, इकाइयों के बीच संबंध। एक किलोमीटर, हज़ार मीटर, एक मीटर बराबर सौ सेंटीमीटर, दस मिलीमीटर, एक दिन यानी चौबीस घंटे, एक घंटा यानी साठ मिनट, साठ सेकंड, एक मिनट, एक वर्ष यानी बारह महीने, एक किलो यानी हज़ार ग्राम, एक ग्राम बराबर हज़ार मिलीग्राम, एक लीटर हज़ार मिलीलीटर, एक रुपया सौ पैसे। अब हम जानेंगे कि इन इकाइयों का उपयोग करके सामान्य कार्य जैसे जोड़, घटाव, गुणा और भाग कैसे करें। आइए शुरू करेंगे। एक उदाहरण, हमने देखा कि समय के अलावा इन्हीं इकाइयों के लिए जैसे किलोमीटर से मीटर, मीटर से सेंटीमीटर और लीटर से मिलीलीटर आदि के रूपांतरण में हमने संख्याओं को 10, 100, हज़ार से गुणा और विभाजित किया है। अर्थात इसके लिए हम दशमलव अंशों का उपयोग कर सकते हैं। आपके मित्र नितिन के घर पहुँचने के लिए आप दो किलोमीटर 100 मीटर चलकर आए। फिर आप दोनों खेल के मैदान तक पहुँचने के लिए 700 मीटर चलकर पहुँचे।
आपने कुल कितनी दूरी तय की है? यहाँ हम दोनों दूरियों को जोड़ेंगे, अर्थात दो किलोमीटर 100 मीटर अधिक 700 मीटर, दो किलोमीटर और 800 मीटर। इसीलिए आपने कुल दो किलोमीटर और 800 मीटर की दूरी तय की। लौटते समय मान लीजिए कि आपने एक शॉर्टकट लिया और एक किलोमीटर 300 मीटर की दूरी तय कर कर घर पहुँचे। आप कितना अंतर कम चले? यहाँ हमें कुल दूरी से एक किलोमीटर 300 मीटर दूरी घटानी होगी, यानी दो किलोमीटर और 800 मीटर ऋण एक किलोमीटर और 300 मीटर बराबर एक किलोमीटर 500 मीटर। इसीलिए आप एक किलोमीटर और 500 मीटर अंतर कम चले। एक अन्य उदाहरण पर एक दुकानदार 5 लीटर और 750 मिलीलीटर गाय का दूध और 7 लीटर और 50 मिलीलीटर भैंस का दूध बेचता है। दुकानदार द्वारा बेचा गया कुल दूध कितना है? यहाँ हमें दोनों मात्रा में दूध मिलाना है। 5 लीटर 750 मिलीलीटर अधिक 7 लीटर 500 मिलीलीटर। 5 लीटर 750 मिलीलीटर उसमें मिलाएँगे 7 लीटर और 500 मिलीलीटर बराबर 13 लीटर और 250 मिलीलीटर। इस प्रकार दुकानदार द्वारा बेचा गया कुल दूध 13 लीटर 250 मिलीलीटर। यदि गाय के दूध की कीमत अड़तालीस रुपए प्रति लीटर और भैंस के दूध की कीमत छप्पन रुपए प्रति लीटर है, दूध बेचकर दुकानदार को कुल कितनी राशि प्राप्त होगी? सबसे पहले हम गाय के दूध की कीमत का पता लगाएँगे। पाँच लीटर गाय के दूध की कीमत पाँच गुना अड़तालीस बराबर दो सौ चालीस रुपए है। एक लीटर गाय के दूध की कीमत अर्थात एक हजार मिलीलीटर गाय का दूध बराबर अड़तालीस रुपए, अतः कीमत बराबर हजार मिलीलीटर बटा दो बराबर पाँच सौ मिलीलीटर। गाय के दूध की कीमत अड़तालीस बटा दो, हजार मिलीलीटर की कीमत हजार मिलीलीटर बटा चार बराबर दो सौ पचास। गाय का दूध अड़तालीस बटा चार बराबर बारह रुपए। इसी कारण 750 मिलीलीटर दूध जो 50 मिलीलीटर अधिक 250 मिलीलीटर है की कीमत अब रुपए 24 और 12 बराबर रुपए 36। इसीलिए 5 लीटर और 750 मिलीलीटर दूध की कीमत रुपए 240 अधिक 36 रुपए बराबर दो सौ छिहत्तर रुपए है। अब भैंस के दूध की कीमत निकालेंगे। भैंस के दूध की बिक्री की मात्रा सात लीटर 500 मिलीलीटर है। सात लीटर भैंस के दूध का मूल्य सात गुना छप्पन बराबर तीन सौ बयानवे रुपये। एक लीटर भैंस का दूध यानी हज़ार मिलीलीटर भैंस के दूध की कीमत होगी छप्पन भाग दो बराबर अट्ठाईस रुपये। इसलिए सात लीटर 500 मिलीलीटर भैंस के दूध की कीमत रुपए तीन सौ बयानवे भाग अट्ठाईस बराबर चार सौ बीस। दूध बेचकर दुकानदार को प्राप्त कुल राशि है रुपए दो सौ छिहत्तर अधिक रुपए चार सौ बीस बराबर छह सौ छियानवे। एक आदमी एक के बाद एक व्यायाम करता है, दस मिनट चलता है, फिर बीस मिनट साइकिल चलाता है और अंत में बारह मिनट जॉगिंग करता है। वो सुबह साढ़े आठ बजे तक व्यायाम करता है। व्यायाम करने का कुल समय इस प्रकार है: दस मिनट पैदल, बीस मिनट साइकिल चलाना, अधिक जॉगिंग पंद्रह मिनट, बराबर पैंतालीस मिनट व्यायाम। आदमी सुबह आठ तीस से पैंतालीस मिनट पहले व्यायाम करना शुरू कर देता है। सुबह आठ तीस बजे से पहले तीस मिनट अर्थात आठ बजे और आठ बजे से पहले पंद्रह मिनट अर्थात सात बजकर पैंतालीस मिनट। इस प्रकार वह व्यक्ति सुबह सात पैंतालीस को व्यायाम करना शुरू कर देता है। एक पार्टी में चार किलो बिरयानी ऑर्डर की गई है, जिसमें दो किलो और 250 ग्राम बिरयानी खत्म हो गई। हमें पता लगाना है कि कितनी बिरयानी बच गई है। उत्तर पाने के लिए हमें चार किलोग्राम में से दो किलोग्राम 250 ग्राम घटाना होगा। चार किलोग्राम घटा दो किलोग्राम 250 ग्राम। हम शून्य ग्राम से 250 ग्राम घटा नहीं सकते। चार किलोग्राम को तीन किलोग्राम अधिक हजार ग्राम इस रूप में लिखा जा सकता है। अब हम 250 ग्राम को हजार ग्राम से घटा सकते हैं। तीन किलोग्राम हजार ग्राम घटा दो किलोग्राम 250 ग्राम बराबर एक किलोग्राम 750 ग्राम। अतः एक किलो 750 ग्राम बिरयानी बच गई। हमने क्या सीखा? यह तालिका मापन की इकाइयां और समान मात्रा के लिए विभिन्न इकाइयों के बीच के सहसंबंध को दर्शाती है। मापन के लिए इकाइयां: दूरी घटा किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर। समय दूरी बराबर किलोमीटर, मीटर, सेंटीमीटर, मिलीमीटर। समय दिन, घंटे, मिनट, सेकंड। वजन किलोग्राम, ग्राम, मिलीग्राम। क्षमता लीटर, मिलीलीटर। धन रुपए, पैसे।
इकाइयों के बीच संबंध। एक किलोमीटर यानी हज़ार मीटर, सौ सेंटीमीटर, एक किलोमीटर, हज़ार मीटर, सौ सेंटीमीटर, दस मिलीमीटर, दो दिन, चौबीस घंटे, एक घंटा बराबर साठ मिनट, एक मिनट बराबर साठ सेकंड, एक किलोग्राम बराबर हज़ार ग्राम, एक ग्राम बराबर हज़ार मिलीमीटर, एक ग्राम बराबर हज़ार मिलीग्राम, एक लीटर बराबर हज़ार मिलीलीटर, एक रुपया बराबर सौ पैसे। स्वाध्याय। आप कितने लंबे हो? अपनी ऊंचाई इंच में नापे, जैसे अट्ठावन इंच आदि। इसी के साथ अपनी लंबाई को आप फीट, इंच और सेंटीमीटर में भी नापें। आप दीवार से सटकर खड़ा रहें और अपनी पीठ सीधी रखिए और जहाँ आपके सर दीवार से छू रहा है, वहाँ पेंसिल का उपयोग करके दीवार पर निशान बनाएँ। फिर नापने वाले टेप का उपयोग करके फर्श से उस निशान तक नापें। यदि आपका नापने वाला टेप आपकी पूरी ऊंचाई को नापने के लिए बहुत छोटा है तो जहाँ तक वो टेप पहुँचता है, वहाँ तक नाप कर निशान बनाएँ और उससे आगे नापते रहें और तब तक नापते रहे जब तक आप अपनी लंबाई वाले निशान तक पहुँच न जाएँ। और अपनी लंबाई को प्राप्त करने के लिए इस सारे नापों को एक साथ जोड़ दें। आप इकाइयों के बीच के सहसंबंधों का उपयोग कर सकते हैं। एक फुट बारह इंच, एक इंच दो दशमलव चौपन सेंटीमीटर। आप रोज़ाना कितना पानी पीते हैं? आप जितना पानी पीते हैं, उसकी मात्रा लीटर और मिलीलीटर में नापें। आप प्रतिदिन जितने गिलास पानी पीते हैं, उसकी संख्या गिन ले और फिर एक लीटर बोतल ऐसे कितने गिलासों से भर जाएगी ये देखिए। और इस प्रकार आप अपना उत्तर पा सकते हैं। आपका उत्तर लीटर और मिलीलीटर में होगा। दोपहर का भोजन करने के लिए आपको कितना समय लगता है? आप दोपहर का भोजन कब शुरू करते हैं और ख़त्म कब करते हैं? ये दोनों समय कहीं लिखकर लिख ले। फिर खाना शुरू करने के समय को खाना ख़त्म करने के समय से घटाएँ और इस प्रकार आपको उत्तर प्राप्त हो जाएगा।